इटालिका एक प्रबिण लियोनार्दो दाविन चिले पाँच से बर्षभन्दा अगे एक यस्तो पेंटिंग बनाये का थिये जुन आजसम्मपनी चर्चा को सिखर मा रहेकुछा कहीले काहीं तपाईको मनमा पनी लागदो हो आखिर के रहस्या लोकेकुछ यस्तो पेंटिंग मा जसले दुनिया को सबई भन्दा रहस्या माये र सबई भन्दा प्रसिद्ध पेंटिंग बनाये दियो औनी के छ यस्तो खास जसमा दुनिया मोहित भई रहेका शन दर्शक ब्रिन्द आजको येस्त्रिंखाला मा हामी त्यही प्रसिद्ध पेंटिंग का बारेमा चर्चा गर्नी छों जुन पेंटिंग मोना लिशा को नामले परिचित छा सन पन्रसे तिनमा लियोनार्डो दाविंची ले मोना लिशा पेंटिंग बनावन सुरू गरेका थिये र सन पन्रसे शत्र सम्म येसमा उनले काम गरी रहे उनले सबय भन्दा धेरे समय मोनालिसाको ऊठ बनावनमा लगाये का थिये मोनालिसा को उठ बनावनमा दाविंची लाई बारा बर्स लागे को थियो तेस्वत लियोनार्दो दाविंची एक रामरा लेखक बने थिये तर अचम्म लाग्ष उनली आफनो सबई भंदा प्रसिद्ध पेंटिंग मोनालिसा को बारे मां कहीं कते यही बनी लेखे नन लियोनार्दो दाविंची ले बनाएको यह सपेंटिंग मां यस्ता रहस्य र घटना हरू रहे काचन जुन सुन्दा तपाइं चकीत पनो हने छा सन 18-22 जुन 23 का दिन लुक मासपेरो नामका एक फ्रांसेली कलाकार ले पेरिस को एक होटल को चोथो तल्लावाटा हाम फाले र आफनो जियान दिये उनी मोनालिसा को रहस्य मैं मुस्कान मा पागल भएका थे उनी मोनालीसा को सुन्दर्तामा मुहित भय का थिये जुन कुरा उनले एक सुसाइट नोट मा पनी लेखे का थिये तेसमा उनले लेखे का थिये कि मोनालीसा प्रती आफनों प्रेम रब बर्षूं प्रतीक्ष्या को समय बिताय का थिये मोनालीसा का बारे मा जुन सबई भंदा रहस्य मैं कुराच्छ जसली कलाकार अनी इतिहांस कार होड़लाई सोचना का लागी बिबस बनावने गर्छा त्योहू मोनालीसा को रहस्य मैं मुस्कान जुन अलग-अलग कोण बाट हेर दा फरक-फरक देखींछा पहिला युँ तस्बीर मुस्कुराउदे गरेको दिखींछा फेरी युँ मुस्कान फिक्का होने जानचा अनी फेरी गाय भनपोगदाचा एक अनुसंधान बाट के थाहा लागे को छा भने जुन नारीलाई दावेंची ले ये स्पेंटिंग मा उतारे कासन तिनले आफो वित्र रहस्य लुकाई रहे की थीन तेसेले मोनालीशा को मुस्कान धेले रहस्य माई जा केही बर्षा गाड़ी एक चिकेच सकले मोनालीशा को रहस्य माई मुस्कान को रहस्य उनका दूइ भांची एका दाथ हुन भने र सबैलाई अचम्मामा पारी दिये यही कारण ले होना सक्षा उनको माथिल्लो ओठ अलीकती दवी एको चाँ सन द्वी हजार मां हार्वर्ड का नियूरो साइंटिस्ट डाक्टर मार्गरेट ले भने मोनालीशा को मुस्कान फेरी ने होई न बरू मांचे को बिचार परिवर्दन होने हो अर्थात यो तपाई को दिमाग को खेल हो तपाई मोनालीशा को जस्तो अनुहार हेर ने चाहनो होँचा तेस्ते तपाई लाई देखीने छा यो कुन कुण कुरामा निर्भर रहान छा बने तपाई कुन बिचेमा केंद्रित भई रहानो भईको छा योकुरा सत्ते हो मोनालिसा एक धेरे नैं सुन्दर पेंटिंग छा आनी सूरू देखिने यो धेरे नैं चर्चित पनी छा तर तेती चर्चित यो कहीले थिया न जती बेला येस लाई पेरिसको लुभ्र म्यूजियम बाटा चोरियो संसार को सबै भन्दा चर्चित पेंटिंग लाई संसार काई सबै भन्दा ठूलो म्यूजियम बाटा चोरियो एक धेरे ने ठूलो आस्चादे जना घटना थियो तर तेस बन्दा पनी अचम्म पारी दिने कुरात क्ये छबने येसको चोरी को आरोप मा जोन बानेस मा थी संकार गरियो उनी थिये हमरा एक अर्का महान पेंटर पाबलो पेकासो हो, शुरुआत मा पावलो पिकास वलाई येसको चोरी गरेको आरोप लागयो, तरब पची धेरे सोत्पूस र अनुसंधान पची उनलाई येस आरोप बाठा मुख्था करियो तेसो भए ती को मान छे थिये जसले मोनालिसा को पेंटिंग चोरे का थिये सन 19-11 अगस्ट 21 मा यो पेंटिंग चोरी एको छियो, तरब तेस दिन एस पेंटिंग मा कसे ले ध्यान देये नन, फोलिपल्ट मात्र पेंटिंग चोरी भय को सबय ले थाह पाए अनुसंधान का लागी लुब्र म्यूजियम लाई एक हप्ता का लागी बंद गरियो, म्यूजियम का प्रसाशन अनि कर्मचारी हरू दुबिदा मा थिये साइड पेंटिंग म्यूजियम में कते राखिये को हला, तरप अचे ठाह भायो, मोनालीसा को पेंटिंग लूबर म्यूजियम के एक कामदार विंसेन जो पेरुगिया ले चोरी का रहेशन उनी मुजियम को एक सानो कोठामा लुके रा मुजियम बंदभाय पसी पेंटिंग लाइक लुकाया रा भागे का थिये विंसेंजो इटाली का एक देश भगता ना गरिग थिये उनी क्ये मान्नेता राखते बने लियोनार्दो को यो पेंटिंग उनको देश मा फिरता होनो पर सा औनी येसलाई इटाली को मुजियम मा देखा होनो पर सा दुई बर्स पछी विंसेंजोलाई तेती बेला पक्राव गरियो जाती बेला उनी मोनाली सालाई लियेर इटाली को फ्लोरिंस सहर को आर्ट मुजियम का निर्देशकलाई बेज न गए। दुई हफ्ता सम्मा इटाली को तेसे मुजियम मा मोनाली सालाई राखे पसी सन 1914 जनवरी चार मा पेरिस को मुजियम मा तेसलाई फर्काई एको थियो। बेंसेन जो लाई तेस अपराद का कारण 6 महिना को जेल सजाए भाय। तर इटाली ले उनको देश भक्तिका लागी उनलाई स्वागत गर्यू। मोनाली साको एक जुमलेहा पेंटिंग बनी उपलब धाछा जोन एकदम लियोनार्डो दाविंची को मोनाली सा जास्ते देखिन छा। भनिन्छा दोसरो पेंटिंग लाई दाविंची काई समयमा उनका चेला फ्रांसेसको मेल्जी ले बनायायका छिये। यो दोस्रो पेंटिंग स्पेन को राजधानी मेट्रिट को प्राडो म्यूजियम मा राखियेको छा मोनालिसा को थीन भनने कुरा आज सम्मा रहस्य माई छा अठाद दाविंची ले यो कसको तस्वीर बनाये का थिये इनारी को थीन धेरे जसो बिद्वान को अनुमान मा येस पेंटिंग मा जुन तस्वीर बने को छा त्यो लिशा घ्यरार देनी को हो जो फ्लोरेंस मा बसवास करने एक इटालियन महिला थीन तर एक सिध्धान तले कीपनी भन्छा बने मुनालिशा लियोनार्दो दाविंची स्वेम को तस्वीर हो अर्थात उनले येस पेंटिंग मां स्वेम लाई एक नारी अवतार मां प्रस्तूत करे काचन येस सुन्दर पेंटिंग लाई नोकसान पुर्याउने धेरे प्रयास भई सकेको छा सन उन्नाईस से छपन नमा एक बोले भेयाली परेटक ले मुनालिशा मा थी एक ढुंगा फ्यांके का थी जसका कारण मुनालिशा को बाया हाथ को कुनातिर एक सानो निसान लागे को थियो पची एसलाई मर्मत करे रा पुर्वबत बनाईयो तर निसान अहिले पनी हलका देखिन छ तेस बंदा अगारी एक वेक्तिले एस पेंटिंग मा थी एसीट फाले का थिये एस पची मुनालिशा को सुरक्षालाई ध्यानमा राखे र एसलाई बुलेट प्रूफ सिसा भीत्र राखियो तर तेस पची पनी एक महिलाले मुनालिशा मा थी रातो कलम बाट मसी छरकने प्रियास करे की थीन अनी सन 2009 मा एक रूसी युवातिले तस्वेर्तिर सेरामिक टीकी का फ्याकिन तर पेंटिंग दुबई हमला बाट सुरक्षित रह्यो दितिया बिश्वई धका बेला मुनालिशा लाई अफनो ठाउबाट छपटक परिवर्दन गरियो यो बहुमुल्य पेंटिंग जर्मन नाजी को हात नलागोस पने रा तेसो करिये बुछियो लियोनार्दो कई एक चेलाले सन 15-14 देखी 15-14 का वेश मुनालिशा को एक नगन स्वरू पनी बनाये का थिये जसलाई मुना फेनना बनेंच यसको हात रा सरीर को अवस्था एक दमै लियोनार्दो को मुनालिशा जसते देखींच क्यही मानेसरू यसतो पनी बनचन की यसलाई पनी लियोनार्दो दाविंचीली नई बनाये का हुन यो पेनटिंग पेरीश को कोन्डे म्यूजियम मा राखेए को सा लियोनार्दोले मुनालिसा को पेंटिंग बनावन 30 भंदा 13 लेयर्स उपयोग गरेका थिये रतिन का कही लेयर्स तो मानिस को कपाल भंदा बनी मसीना थिये मुनालिसा संसार को सबई भंदा मुल्यवान पेंटिंग हो गिनिज वर्ड रेकर्ड का अनुसार मोनालिशा इतिहास को सबई भंदा मुल्यांकित पेंटिंग हो। गिनिज का अनुसार सन उन्नाइस से बैसठी मां येसको मुल्या 10 करोड डलर आकिये को छियो। सन 2019 मां ये सत्तरी करोड डलर को वरीपडि रहेको सा। तर फ्रेंश हेरिटेज ला अनुसार इसलाइ बेश न वा किनन सके देना कि ये जनमानस का लागी हो। 1519 मां दाविंची को मृत्यु पची मुनालिसा फ्रांस का राजा को निजी संग्रह को हिस्सा बन्यू। फ्रांसेली क्रांती पची मुनालिसा लाई पेरीज को लुभ्र म्यूजियम मा राखियो। यो पेंटिंग नेपोलियन लाई एती मन पर्योगी उनले केही समये येसलाइ आफनो सयन कक्षको वित्तामा जुन्यायका थिये। जाती तमाई स्वोचन होंचा तेती ठूलो आकार येस पेंटिंग को छाई न यो पेंटिंग सानो आकार को छा। येसको आकार तीस गुणा 21 इंच र येसको तौल आठ किलोग्राम छा। दाविंची ले येसलाइ पेपर र क्यानभास मा बनायका थिये नन बरू लेक पिपल अर्थात पपलर को काटको पैनल मा तेल रंगले बनायका थिये। अनि येती सुन्दर ताका साथ बनायका थिये कि येसमा ब्रस को चिन्ह देखना नै कठीन छा। दाविंची को समय मा क्यानभास र पेपर उपलवता थिये तर तीस बेला का पेंटर के सोजद थे बने सानो पेंटिंग का लागी कार्ट को प्रयुक गरूने सही होने छा। जब तपायं ले येस स्पेंटिंग लाई हैरनो होने सा तपायं ले मोना लिशा को आखिबाउं र परेला का रोग देखनो होने सहीँगा। अब प्रस्ण उर्थाच, लियोनार्दो दाविंची ले मुनालिसा को आखिवाउं र परेला का रोंग किन बनाये नन। संद 2007 मा एक फ्रांसेली आविस्कारक पास्कल कोट ले हाई रेजुलेशन स्कैन बाट पत्ता लगाए दाविंची ले मुनालिसा को आखिवाउं र परेला का रोंग बनाये का थिये। उनले के बताये भने तो समय का साथ बिस्तारे बिस्तारे गाय भयो साइध तेरे सर्षफाईले मेटी दै गये का थिये। प्यारनर्मल कुरुसिवल नामको एक वैबसाइटले के दाविगरे को थियो भने मुनालिसा को पेंटिंग मा एलियन लुके को शा। भनियो एदी एस पेंटिंग लाए बायांतिर बाट अइना का साथ हेरियो भने एलियन जस्तो आकृति बन्दाशा। यो कुराले हामिलाए तवसोस न विवस पार्षा जब एक औरको सिध्धान्त सामुन्याओदाशा। जस्मा एसो भनियो दाविंचीले एस पेंटिंग को बायांतिर देरे गुप्य तरिकाले एक संदेश लोग आयकाशन। सिध्धान्त ले भन्छा पेंटिंग मा इटालियाले भासा मा लेखियेको शा। ला रिस्पोस्टा सी ट्रुभाक्वी अर्थात यसको अर्था हो दा आंसर इज हियर उत्तर यहां शा। यो सिध्धान्त पूर्ण रुपमा प्रमाणित भई न सकेको हुदा यसमा कती सत्यता शा त्यो येकिन का साथ भन न सकेन्न। मोनालीसा का प्रसम्सक संसार भली शान। यसमाथी देरे कवीतापनी लेखी सकियेकोँषा गितपनी बनी सकिकाशन। जहीले देखी एसलाई पेरिज को लुब्र म्यूजियम मा राखियेको सा, तब देखी एसलाई प्रेम पत्र मिली रहेको सा, मन परावने हरुका तर्फवाटा फूल आउशन। मोनालिशा लाई इंग्लीस मा यम O N A L I S A लेखने गरींछा, कोही एसलाई मोनालिशा भन्दसंत, कोही मोनालिजा भन्ने गादसं, तर इटालियाली भासा मा एसको सही उचारण हो मोनालिजा, जसको अर्था होंछा माई लेडी लेजा। जब तपाईं पेरिज को लुभ्र म्यूजियम मा जानों होंछा, तपाईंले मोनालिशा को कोठा मा गए पसी, जहां मोनालिशा को पेंटिंग राखियेकोछा, तेसको बेपरित दिशामा एक धेरे ठुलो पेंटिंग देखनोंए छा, जोन मोनालिशा भन्दा धेरे तेसेले यसला हेरना मानिस हरु मां तेती रूची देखी दैना, यही कारण हो मोनालिशा का अगारित तपाईं ले भीड देखनों होनेशा, तर यसला हेरना तेरे कम मानिस उभियेका होंचान। दर्शक ब्रिंद मोनालिशा को बारे मां तपाईं के भन्दों होन्छा, हामिलाई कमेंट मां अवस्य बतावनों होला। साथै, आजको श्रिंखला तपाईंलाई राम्रो लागे भने, लाइक तथा सेर गरी हाम्रो चानल लाई सब्स्राइब गरना नवोलनों होला। रशात्मा रहेको विल आइकन पनी थिचन होस, ताके हाम्रो नया वेडियो को जानकारी सबई भन्दा पहिला तपाईंना प्राप्त होस।